नमस्ते दोस्तों, केम छो मजामा। मैं Sanjay new terrace gardening and vlog channel पर आपका स्वागत करता हूं। आज मैं अपने गार्डन के अपडेट देने जा रहा हूं, संडे Garden Overview. तो मेरे विंटर के प्लांट दिखाऊंगा कि मेरे विंटर गार्डन में क्या क्या प्लांट लगे हैं और कौन कौन से फ्लावर खिल रहे हैं। तो आप मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता हो तो please like, comment and subscribe कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। तो मैं आपको प्लांट भी दिखाता जाऊंगा और थोड़ी बहुत केयर टिप्स भी बता दूंगा उस प्लांट की। तो सबसे पहले वीडियो की शुरुआत है ब्यूटीफुल फ्लावर पिटोनिया से करते हैं। ये देखिए विंटर का बहुत ही खूबसूरत फ्लावरिंग प्लांट है और इस प्लांट को आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हो। इस प्लांट को लगाने के लिए आप अच्छी सी वेल ड्रेन मिट्टी बना के लगाइए, जिसमें एक भाग रेत लीजिए, एक भाग आप रिवर्स एंड गार्डन सॉइल लीजिए और 20 से 30% आप खाद डालिए। कोई भी खाद, गोबर की खाद, किचन वेस्ट, वर्मी कंपोस्ट, जो भी डालना चाहते हो डालिए और ऐसे वेल ड्रेन मिट्टी तैयार कीजिए ताकि आपका प्लांट बहुत अच्छे से चले। और इस प्लांट को घना बनाने के लिए आप जब भी इसका फ्लावर सूख जाए तो ऐसे कट कर दीजिए और हटा दीजिए। देखिए ये फ्लावर है तो यहाँ से कट किया और ऐसे हटा देने हैं सूखे हुए फ्लावर, ताकि इसमें क्या है और नई नई ब्रांचेस निकल के आएगी और प्लांट ज़्यादा फ्लावरिंग करेगा। ये देखिए इस तरह से। मेरे पास 3-4 कलर है, वो आपको दिखाता हूँ पिटोनिया के। ये देखिए ये वाला है पर्पल कलर और ये बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है मुझे, देखिए कितना प्यारा सा है। और ये यहाँ पे है, ये डार्क पर्पल है, साइड में वाइट शेड है। अभी देखिए ये फूल मुरझा गया है और कलियाँ भी आ रही है। प्लांट भी देखिए कितना हेल्दी है। और नेक्स्ट प्लांट मैं यहाँ पे दिखा रहा हूँ, देखिए मेरा गुलदावरी का प्लांट है। ये देखिए कितने अच्छे से फ्लावरिंग कर रहा है अब, और लगभग सारी कलियाँ खिल गई है, थोड़ी सी बाकी है। 75% कलियाँ खिल गई है, 25% जितनी बाकी है। ये देखिए बहुत ही प्यारा सा शेड आया है इसमें। और ये प्लांट मैं 20 रुपये में लेके आया था गर्मियों में। तो ये देखिए बहुत ही खूबसूरत है। और मेरे पास गुलदावरी के 3-4 कलर है, 4-5 कलर है। एक फर्स्ट ये पहला, और इसके बाद ये देखिए येलो। येलो में तो एक बार फ्लावरिंग हो चुकी है, पहले वाले मैंने 2-3 फ्लावर थे वो हटा दिए हैं और दूसरी कलियां भी देखिए यहाँ पे बन रही है। बहुत ही खूबसूरत और प्यारा कलर है इसमें येलो वाला। ये देखिए गेंदे की तरह है। और ये कि ये वाला है।
ये भी बहुत ही खूबसूरत दिख रहा है, पूरा भरा हुआ फूल है। तो गुलदावरी को लगाने के लिए भी आप एकदम वेल ड्रेन मिट्टी तैयार कीजिए और इसकी मिट्टी में मॉइस्चर बना के रखिए। इसकी मिट्टी सूखनी नहीं चाहिए गुलदावरी प्लांट की। मैंने इसका केयर टिप्स वीडियो भी डाला हुआ है और इसकी कटिंग भी बहुत आसानी से लग जाती है गुलदावरी की। देखिए एक वाइट वाली ये गुलदावरी है, इसमें भी फ्लावर अब सूख गए थे एक बार फ्लावरिंग करके, तो मैंने हटा दिए है। अब नई कलियां बनेगी तो दूसरे फ्लावर आएंगे। यहाँ पे विनका है हाइब्रिड, जिसे सदाबहार भी बोलते हैं। और यहाँ पे एक ये है गुलदावरी और ये कैलेंडुला, इसमें भी देखिए कितने अच्छे से ग्रोथ हो रही है और कलियां बन रही है। मैंने सारे winter plant की एक जैसी मिट्टी बनाई है और एक ये गुलदावरी रही, इसमें अब तक बरस आई है बहुत ज़्यादा पर खिली नहीं है। यहाँ पे मेरा गजानिया का प्लांट है और इसमें भी बहुत अच्छे से फ्लावरिंग हो रही है, आप देख सकते हो। कलियाँ और ये सारे फ्लावर सूखे हुए और कलियाँ भी देखिए कितनी निकल रही है और प्लांट भी कितने हेल्दी है। तो ये सारे प्लांट मैं 20-20 में ही लेके आया हूँ, जितने भी विंटर के प्लांट है सब प्लांट मुझे 20-20 रुपये में मिले, ज़्यादा प्राइस नहीं है। और उसके साइड में यहाँ पे है मेरा कलांचू का प्लांट, ये देखिए ये डार्क रेड कलर है और ये थोड़ा लाइट है। तो ये वाला प्लांट मैं 20 रुपये में लेके आया था नर्सरी से, ये उसकी कटिंग से मैंने तैयार किया है। और ये 50 रुपये में लेके आया था एक प्लांट, उसकी सारी कटिंग है, ये सब कटिंग से ही तैयार है। ये दोनों प्लांट गमले में लगे हुए प्लांट कटिंग से है। और ये वाला मदर प्लांट है, ये मैं 20 रुपये में लेके आया था, छोटा सा प्लांट था, ये भी मैं गर्मियों में ही लाया था। तो देखिए ये इसकी कटिंग मैंने काट के यहाँ पे लगाई थी, कितने अच्छे से फ्लावरिंग कर रहे हैं। इस प्लांट की कटिंग आप जब भी लगाना चाहो लगा सकते हो। इसमें भी देखिए पूरे बंचेस में कली आई हुई है और इस प्लांट की कटिंग भी मैंने लगाई, देखिए ये रही, तो ये भी लग गई है। तो बहुत सारी कटिंग मैंने और भी लगा के रखी है छोटी छोटी, इसकी कटिंग आसानी से लग जाती है। और गुलदावरी की कटिंग देखिए, ये छोटी सी कटिंग लगाई थी मैंने, तोड़ के टूट गई थी मतलब लाते समय, तो इसमें लगा दी थी। तो देखिए इसमें तो अब फ्लावर भी खिलने वाला है। तो इस टाइम आप गुलदावरी भी कटिंग लगा सकते हो। और यहाँ पे ये मदर ऑफ थाउजेंड के प्लांट जो मैं लेके आया था नर्सरी से, मुझे फ्री में मिले थे ये दो प्लांट, देखिए। और यहाँ पे और है ये मदर ऑफ थाउजेंड के प्लांट, ये भी मुझे फ्री में मिले थे।
देखिए इसकी भी बहुत अच्छे से चल रहा है ये प्लांट। यहाँ पे कोलियस है, ये मैंने कटिंग से ग्रो की। और इधर मेरे ये देखिए स्पाइडर प्लांट है, यहाँ पे ये क्रोटोन है, ये कटिंग से लगा हुआ है। ये वाला इसका मदर प्लांट है। और एक साइड रियो प्लांट है, ये स्नेक वेरीगेटेड जेड प्लांट है, थर्चिटा जो बड़ी पत्तियों वाला आता है। और यहाँ पे एक और स्नेक है और इधर दो स्नेक लगे, सारे स्नेक, ये वाले स्नेक मैंने सब पत्ती से प्रोपोगेट किया। ये वाला एक प्लांट में लेके आया था, मुझे एक जगह पे भी दिखा था तो छोटा सा प्लांट मैं तोड़ के लेके आया था। इधर ये सारे क्रोटोन है, ये देखिए ये भी क्रोटोन है और ये भी क्रोटोन है। इसमें देखिए ये और ये देखिए, ये सब मेरे कटिंग से तैयार हुए प्लांट है। एक मदर ऑफ थाउजेंड यहाँ पे भी रखे हैं मैंने। ये प्लांट भी मैंने आपके साथ शेयर किए थे, बहुत ही छोटे छोटे प्लांट मैं नर्सरी से लेके आया था। और ये पेंसिल कैक्टस है, रिपोर्टिंग के बाद इसकी ग्रोथ आप देख सकते हो। और ये वेरीगेटेड हिबिस्कस, इसमें बहुत ही प्यारा सा कलर है फ्लावर का, और पत्तियां भी देखिए कितनी खूबसूरत दिख रही है। और एक बात और बताऊं कि मेरे हिबिस्कस के प्लांट में अभी, सॉरी मेरे अडेनियम के प्लांट में अभी भी फ्लावरिंग हो रही है। ये देखिए, इसमें देखिए पत्तियां जल रही है और फ्लावरिंग हो रही है। वैसे कुछ कुछ प्लांट जो सीड से लगे हुए थे उसमें अभी डोरमेंसी पीरियड नहीं आया, वो सारी पत्तियां मतलब वो प्लांट नई ग्रोथ पे है। देखिए ये मैंने कुछ प्रून कर दिए थे, कट किए थे, इसकी वीडियो भी आपके साथ शेयर की है। ये देखिए यहाँ पे गुलदावरी की कटिंग भी मैंने लगाई थी। तो ये देखिए ये सब प्लांट नई ग्रोथ कर रहे हैं, तो इसमें भी फ्लावरिंग होगी तो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। तो आपको मेरा वीडियो और इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो please like, comment and subscribe कर दीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Okay friends, bye.